इंडिया की सफ़ीना यूक्रेन में मार्शल लॉ की वजह से फंस गई। मेरी वाहिद ख्वाहिश ये है कि मैं, मेरा शौहर और हमारा बच्चा, हम तीनों साथ इंडिया जाएं, लेकिन चूँकि मार्शल लॉ नाफिज है इसलिए मेरे शौहर तो नहीं जा सकते, चुनाचे मैं भी अपने शौहर को छोड़कर इंडिया नहीं जाऊंगी। इंडियन निजात सफ़ीना खिनो फिलवक्त यूक्रेन में है। सफ़ीना के शौहर यूक्रेनी हैं और उनका ग्यारह माह का बेटा भी है। उन्होंने बीबीसी के साथ वीडियो गुफ्तगू में कहा कि वो जहां हैं वहां से निकलना इस वक्त बहुत मुश्किल है, क्योंकि रूसी फ़ौजी वहां दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर मौजूद हैं। अब तक हमारे इलाके में हमला नहीं हुआ है, मगर हम घिरे हुए हैं। हमें नहीं मालूम कि हम कब तक महफूज रहेंगे। रूस के यूक्रेन पर हमले को छः दिन हो चुके हैं। मुल्क के सदर व्लादिमीर ने अपने टीवी खिताब में कहा है कि रूस ने अब तक उनके मुल्क पर छप्पन रॉकेट और एक सौ तेरह क्रूज मिसाइल दागे हैं। इंडिया के शहर बेंगलोर से ताल्लुक़ रखने वाली सफ़ीना कहती हैं, हम बहुत परेशान हैं और कोई मस्बत चीज़ नहीं सोच पा रहे। सफ़ीना कहती हैं कि हमें प्यूटिन या रूस पर यकीन नहीं है। वो पहले कह रहे थे कि हम फौजी मश्कें कर रहे हैं, मगर फिर उन्होंने हम पर बिला इश्तियाल हमला कर दिया। हम नहीं जानते कि आगे क्या होगा, क्योंकि इससे हमें और रूस दोनों को ही नुकसान पहुंच रहा है। सफ़ीना जनवरी से ही इंडिया आना चाह रही थी, मगर आर्जी रिहायशी परमिट ज़ायदुल मियाद होने और अपने बच्चे का पासपोर्ट ना होने के बायस वो दस्तावेज़ात का इंतज़ार करने पर मजबूर हुई। फिर चौदह फरवरी को उन्हें दस्तावेज़ात मिल गई, मगर उन्हें और उनके बेटे को कोविड हो गया। कोविड से सेहतयाब होने के बाद उन्होंने छब्बीस फरवरी के लिए इंडिया का टिकट बुक करवा लिया था, मगर फिर चौबीस फरवरी को हमला शुरू हो गया और फ़िज़ाई हुदूद बंद कर दी गई। वो हंसते हुए कहती हैं कि मेरी वालदा और मेरे ख़ानदान के लोग बहुत मायूस हुए हैं, क्योंकि वो मेरे बच्चे की पैदाइश से अब तक उससे नहीं मिले। मेरी वालदा हमसे सुबह और शाम के औकात में वीडियो कॉल्स पर बात करती हैं। उन्हें बहुत दुख है कि मैं इंडिया नहीं आ पाऊँगी। मेरे बेटे की सालगिरह तेईस मार्च को है और मेरी उन्नीस मार्च को। हम परेशानी में हैं, मगर जैसा है जी रहे हैं।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।